हलो थुडेंट्स अफ लास एट्थ मैं हूं सुरस सर आज हम लोग क्लास एट का ही फिजिक्स का एक बहुत इंपॉर्णट चैप्टर पढ़ने वाले हैं अहां क्लास एट ही नहीं लास नाइन में भी यह चैप्टर है आपका साउंड और यह साउंड बहुत ही ka sound किसे कहते हैं sound एक energy है जो सुन पा रहें जिसकी वजय से अब clear है यह mobile से आवाज निकल रहे हैं अब शुन पा रहा हूं यह sound ही तो है है अब sound को पूरा detail में पढ़ेंगे फूरा साउंड physics तो वेसे वहहीं interesting subject आपकर general life का चीज है बहुत interesting है sound क्या पढ़ेंगे पूरे चाप्टर में ज़र समझ लेते हैं पढ़ेंगे what is sound sound कहते किसको है ठीक है sound किसको कहते है production of sound by sound produce कैसे होता है कहीं भी अभी हम बोल रहे हैं तुम सुन रहे हो और तुमारे आस पास गाड़ी वगएर हर जगर से sound निदल रहा है तो sound produce आखिर हो कैसे रहा है how sound is produced थर्ड पढ़ेंगे हम लोग propagation of sound आपको पता है कि अगर आप चले गए space में यानि तुम और तुमारे दोस्त दोनों को हमने पहुंचा दिया कहां पर बड़ा इच्छा है न तुम लोग को चांद पर जाने का चलो चांद पर पहुंचा दिये तुमको और तुमारे दोस्त को चांद पर पहुंचगे तुम दोनों चांद पर तुमारा दोस्त कितना भी जोर से चलाएगा न तो तुमको सुनाई देने वाला नहीं है तुमारे भगल में खड़ा है तुमारा दोस्त चला रहा है लेकिन तुमको उसका आवाद सुनाई अगला समझते है speed of sound, जैसे light के speed होता है ने विचे sound का भी अपना एक speed होता है डिपेंड करता है कि किस जगह का material medium का एसा है यहांने air में water में solid में हर जगह sound के speed होगा इसको detail में पढ़ेंगे हम लोग फिर पढ़ेंगे हम लोग characteristics of sound, characteristics of sound का मतलब क्या हुआ कि sound जो है, इसका कुछ ना कुछ तो property होगा, sound में कुछ गुन होगा, वो सारे गुन को पढ़ेंगे हम लोग, दो गुन है इसका, बहुत गुनी है sound यह, क्या है amplitude of sound और frequency of sound, दोनों समझेंगे क्या होता है, फिर पढ़ेंगे हम लोग loudness of sound है, जाते हो तुम लोग party वाड़ी म है, बड़ अच्छा लगता है ना उसमें loudness है, तो loudness वाला sound क्या होता है, जाते हो उसको समझेंगे, pitch of sound, pitch of sound मतलब तीखा आवाज, स्रिल आवाज, हाँ ऐसे ही कुछ sound, स्रिल, स्रिल है, तीखा आवाज, अगला है quality of sound, quality of sound का मतलब क्या हुआ, कि आप रूम में बैठे बगल वाले रूम में आपके पापा जी भी है, आपके मामा जी भी है, आपके पापा जी या मामा जी दोनों में से कुई एक आदिमी बगल वाले रूम से आवाज लगाते हैं, तुम्हारे जो भी नाम है, आवाज लगा है तुमको, तुमको समझ में आ जाता है आवाज कह रहे हैं तुम सुन रहे हो तो बोल रहे हैं तो बोलते समय साउंड प्रोड्यूस आखिर कैसे होता है यह वोकल कोड आखिर काम कैसे करता इसको डिसकस करेंगे फिर पढ़ेंगे सुनते कैसे अब बोल रहे हैं तुम सुन भी तो रहे हो अब सुनते कैसे वह भी तो पढ़न गाना बज रहा है तो बहुत अच्छा लगता है लेकिन दूसरा जो साउंड होता है weitere लगता है संद में लगता है कोई संद इतना अच्छा लग रहाँ सुनने में वाह प्लिजेंट है कोई संद इतना गंदा लग रहा है सुनने में क्यों लग रहा है पार कि सामने कड़ा है आदमी जूर से चलाया अपना नाम उधर से आवाज फिर सिर सुनाई देता है उसको दील में application of sound, sound का use करके बहुत सारा काम होता है, कभी सुने हो कि को याद भी अपने पेट का ultra sound कराने किया है मतलब पेट में कोई problem हो गया है उसको तो ultra sound कराया ultra sound, sound world वहाँ भी आ रहा है न क्या चिड़िया है, यह समझ में आएगा आगे infrasonic sound, ultrasonic sound कुछ sound ऐसा होता है, जो हम लोग को सुनाई देता है कुछ sound ऐसा होता है, जो हमारे आसपस है लेकिन सुनाई नहीं दे रहा है, भूत की तरह है समझ में नहीं आ रहा है, सारा कुछ पढ़ेंगे हम लोग, डिटेल में अगर आपने चैनल को भी तक सबस्क्राइब नहीं किया है, चैनल को जरूर सबस्क्राइब करिए, ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन फटा-फट मिलते रहे, जरूर सबस्क्राइब करिए और बताए इसमें से कौन सा टॉपिक आपको सबसे ज़्यादा इच्छा है, जल्दी पढ़ने का, ठीक है, और अगले वीडियो में मैं आपको सारा कुस्तों बताओं गहीं और एक बाद और बताते हूं